गुड मॉर्निंग एवरीबॉडी, मैं मिसली and you are watching Miracle Unique classes. क्या आप जानते हो कि PAPER को PAPER क्यों कहा गया? क्या आप जानते हो कि PEN को PEN क्यों कहा गया? चलो आज इस वीडियो में आपको बताता हूँ। एक शॉर्ट वीडियो है और आज, आज इस वीडियो के माध्यम से आपको मैं बताता हूँ कि PAPER का नाम PAPER क्यों पड़ा। एक चीज़ और बता दूँ आपको कि अंग्रेजी में बहुत सारे ऐसे शब्द हैं जिनके नाम के पीछे की कहानी है, जिनके नाम के पीछे का एक इतिहास है जो बहुत ही कम लोगों को पता है। बहुत लोग नहीं जानते हो कि PEN को PEN ही क्यों कहते हैं और PAPER को PAPER ही क्यों कहते हैं। ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में लाऊंगा कि ओनियन को ओनियन क्यों बोलते हैं, यानी अनियन, और फिर ब्रेकफास्ट को ब्रेकफास्ट क्यों बोलते हैं। ऐसे कई सारे शब्द हैं। लेपर्ड को लेपर्ड क्यों बोलते हैं, है ना, मुन को मुन ही क्यों कहा गया। ऐसी बहुत सारी चीज़ें हैं, बहुत सारे फैक्ट्स हैं जो सरप्राइजिंग फैक्ट के माध्यम से मैं आप लोगों के लिए लाता हूँ। तो चलो शुरू करते हैं आज का लेसन। और आज के इस लेसन में मैं सबसे पहले बात करूंगा PAPER को PAPER क्यों कहा गया। वैसे PAPER एक लैटिन का शब्द है और ये पेपिरस शब्द से निकल कर आया है। ध्यान से सुनना आप लोग। पेपिरस की स्पेलिंग होती है P A P Y R U S, जिसका मतलब होता है लुगदी, यानी कागज़ की लुगदी, जिस पे लिखने का काम आता था। और आप तो जानते हो कि पहले के लोग पंख से, है ना, पंछियों के पर से लिखने का काम करते थे, इंक में उसे डुबो करके लिखा करते थे। तो उस लुगदी पर लिखने का काम होता था, लेकिन वो लुगदी आजकल के कागज़ की तरह नहीं होता था, उतना सॉफ्ट नहीं होता था, उतना समतल नहीं होता था और ना ही उतना ज़्यादा वो मतलब कोमल होता था। वो थोड़ा सा मोटे टाइप का होता था और थोड़ा सा रफ टाइप का हुआ करता था। लेकिन उसमें काफ़ी इम्प्रूवमेंट आया, काफ़ी बदलाव आया, है ना, और उसको सॉफ्ट किया गया, उसको और ज़्यादा प्लेन किया गया। एंड आफ्टर डैट उस शब्द में थोड़ी सी चेंजिंग आई, पेपिरस शब्द को ही PAPER में ढाल दिया गया, यानी पेपिरस शब्द जो था उसको PAPER बना दिया गया। क्योंकि जब आप इतिहास पढ़ते हो ना तो बहुत सारे शब्दों का ट्रांसफॉर्मेशन हुआ है नए शब्दों में। जैसे कि सन को सन्ने बोला जाता था, S U double N E, मी के लिए एम डबल ई आया करता था। ऐसे कई सारे वर्ड हैं। वैसे ही पेपिरस को थोड़ा सुधार करके उसमें इंप्रूवमेंट ला करके PAPER शब्द बनाया गया, जिसका मतलब होता है कागज़। तो फिर से एक बार रिपीट कर दूं, पेपिरस शब्द लैटिन का शब्द था, उसमें इंप्रूवमेंट आया तो वो बन गया PAPER। अब PEN की बात करते हैं तो PEN जो है वो पेन्ना शब्द से लिया गया है। ये भी वहीं का वर्ड है जिसकी मैं बात कर रहा था, है ना, लैटिन से लिया गया शब्द पेन्ना। और लैटिन शब्द में यानी लैटिन भाषा में पेन्ना का मतलब होता था पंख या पर। और आप सभी जानते हो कि पहले के लोग कलम नहीं थी, है ना, लेखनियाँ नहीं थी, पेन्स नहीं थे, तो लोग पर का इस्तेमाल करते थे, पंख का इस्तेमाल करते थे, इंक में डुबोकर लिखने का काम करते थे। और फिर क्या था, उस शब्द में भी इम्प्रूवमेंट आया पेन्ना में, और तब जा कर के PEN शब्द बना। यानी जब PEN का निर्माण हुआ, है ना, वो रिफिल जो होती है उसमें इंक भरा गया, उसको एक कवर दिया गया और तब उसे हम लोग PEN बोलना शुरू किए। तो पहले वो असल में पेन्ना था, P E double N A, जिसमें से एक एन और ए को ओमिट कर दिया गया और तब जाकर जो शब्द बचा वो बचा PEN।
तो ये दो फैक्ट जानकर आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, और ऐसे वीडियोस और भी देखते रहने के लिए आप मेरे चैनल Miracle Unique classes को ज्वाइन कर सकते हो। एंड ये जो फैक्ट मैंने आपको बतलाया, क्या इसके और भी नेक्स्ट पार्ट आपको चाहिए होंगे तो वो भी मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताना कि इसके नेक्स्ट पार्ट भी हमें चाहिए, क्योंकि ये फैक्ट हमें काफ़ी पसंद आया। और सबसे लास्ट थिंग ये है कि जो भी वीडियो आप लोगों को पसंद आती है कम से कम शेयर तो कर दिया करो। आप तो जानते हो कि लाइक सब्सक्राइब के लिए मैं नहीं कहता, लेकिन शेयरिंग के लिए कहता हूँ, क्योंकि मेरा उद्देश्य रहता है कि जितने ज़्यादा लोग सीख सकेंगे उतने ही बेहतर होगा ना, और मेरा पर्पस, मेरा उद्देश्य जो है वो सफल होगा। क्योंकि मेरा उद्देश्य है पैसे कमाना उतना नहीं जितना कि लोगों को एजुकेट करना, लोगों को अच्छी अच्छी नॉलेज देना, लोगों को अच्छी बातें बताना और लोगों को सही ट्रैक पे लाना। तो फिर आपकी भी जिम्मेवारी बनती है ना कि आप कुछ वीडियोज़ को शेयर करो कम से कम पाँच लोगों तक। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए have a good day to all, have a nice day to all and have a peaceful day for all.